द प्रेइंग hands, प्रार्थना करते हुए हाथ। गुड मॉर्निंग। तो पंद्रहवीं सेंचुरी के अंदर में जर्मनी में एक विलेज था न्यूरमबर्ग, और इसके अंदर में एक फैमिली थी जिसमें कि 18 बच्चे थे। फादर जो है बहुत ही पुअर थे, काफ़ी मेहनत करते थे, कोशिश करते थे किस तरह से फैमिली को पाल लें। जिसमें दो बड़े बच्चे थे, दो बड़े लड़के थे, द टू एल्डर सन्स। तो उनकी ड्रीम थी, उनको ना आर्ट का बड़ा शौक था और वो चाहते थे कि हम जो है जो नियरेस्ट जो इनका कॉलेज है उसमें जाके आर्ट सीखें। बट फैमिली इतनी गरीब थी कि उसके लिए पैसे नहीं थे। तो दो, दोनों लड़कों ने जो है एक बार एक पैक्ट किया। उन्होंने कहा कि ठीक है, ऐसा करते हैं, हम दोनों नहीं जा सकते, बट हम में से एक आदमी जा सकता है एक बार में। तो एक लड़का जो है वो मेहनत करेगा माइंस के अंदर, तो यहाँ पास ही माइंस थी जहाँ पे कि you know मेहनत करके मजदूरी करके वो पैसे कमाएगा, और दूसरा लड़का जो है उस पैसे से वो जो है अपनी एजुकेशन कंप्लीट करेगा। और जब एक की एजुकेशन कंप्लीट हो जाएगी तो दूसरा वाला जो है अपना आर्ट बेच करके या फिर भी किसी और तरीके से मेहनत करके जो लड़का माइंस में काम कर रहा है फिर वो उसको पढ़वाएगा। तो ये उन्होंने फिर क्या किया कि उन्होंने कॉइन उछाला और जो टॉस में जो ब्रदर जीता उसका नाम था एल्ब्रेक्ट, एल्ब्रेक्ट ड्यूरर, ओके। और वो चला गया पढ़ने के लिए न्यूरमबर्ग यूनिवर्सिटी के अंदर में। और जो दूसरा ब्रदर था उसका नाम था एल्बर्ट, वो चला गया काम करने के लिए माइंस में। तो अगले चार साल उसने मेहनत करी और जो अपना ब्रदर है दूसरा एल्ब्रेक्ट, उसको पढ़ाया। एल्ब्रेक्ट जो है वो बहुत ही ब्राइट था और इमीडिएटली जाते ही वो एक सुपर सेंसेशन बन गया। उसकी जो पेंटिंग्स थी, उसकी जो एचिंग्स थी, इमीडिएट रिकग्निशन उसको मिला। और जब चार साल खत्म हो गए, वो ग्रेजुएट करके आया, तो पूरे विलेज में जो है उसके लिए सेलिब्रेशन हुई और एक फेस्टिव डिनर होस्ट किया गया। तो सारी फैमिली थी, सारे नेबर से, सारा विलेज आया हुआ था। तो जो ब्रदर है एल्बर्ट, उसने जो कहा कि मैं एक टोस्ट रेज करता हूँ अपने ब्रदर एल्बर्ट के लिए, तो उसने चार साल कड़ी मेहनत करके मुझे यहाँ तक पहुँचाया और अब जो है उसकी बारी है। तो मैं काफ़ी फेमस हो गया हूँ और जो मैं अपना आर्ट है उसको बेच करके आसानी से अब मैं इसकी एजुकेशन कंप्लीट कराऊंगा उसी यूनिवर्सिटी से जहाँ से मैंने अपनी आर्ट की एजुकेशन ली है। तो ये सुन करके जो ब्रदर है एल्बर्ट, तो वो खड़ा हो गया, बट वो रोने लगा, उसकी आंखों में आंसू थे और सब लोग हैरान कि अच्छा ये शायद खुशी के आंसू हैं। तो उसने बोला एल्बर्ट ने कि brother thank you so much कि आपने अपना जो वादा पूरा करना चाह रहे हो, बट माइंस में काम कर, कर करके तो मेरे जो हाथ हैं वो बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं। तो मेरे हाथ की हर एक हड्डी जो है कम, कम से कम एक बार ज़रूर टूटी है। तो अगर आप मेरे हाथों को देखोगे तो उसने अपने हाथ दिखाए, उसने कहा कि देखो आप मेरे हाथ देखो तो ये तो मैं कोई कप भी ठीक से पकड़ नहीं सकता, तो इससे तो मैं कैसे ही आर्ट बनाऊंगा। तो ये देख करके जो ब्रदर है एल्बर्ट, उसको बहुत दुख हुआ और उसने फिर अपने ब्रदर की इसको कहा कि मैं कुछ तो करना चाहता हूँ कि मेरे ये ब्रदर का जो सेक्रीफाइस है ये सबको पता लगे। तो उसने अपने ब्रदर की जो है एक पेंटिंग बनाई ब्रदर के हाथों की। तो ये इस तरह से एक पेंटिंग बनाई और बड़ी मुश्किल से उसने हाथ उसके सीधे करके एक पेंटिंग बनाई। उस पेंटिंग का नाम था द hands और वो पेंटिंग इतनी ज़्यादा फेमस हुई कि उसकी वैल्यू मिलियंस के अंदर है आज की डेट में। तो उसका नाम आज की डेट में है द प्रेइंग hands. तो ये जो स्टोरी है इसका यही मॉरल है कि बहुत सारे लोग जो है आपके पेरेंट्स, आपके फैमिली मेंबर्स, आपके फ्रेंड्स, ये बहुत सारे सेक्रीफाइसेस देते हैं आपको आगे बढ़ाने के लिए। तो हमेशा हमारे को उस सेक्रीफाइस को कभी भी भूलना नहीं चाहिए और याद रखना चाहिए। तो always pay a tribute to the people who have sacrifice a lot to make you successful. तो जो लोग आपके लिए सीढ़ी बने हैं उनको कभी भी हमें भूलना नहीं चाहिए और जहाँ तक हो सके हमें कोशिश करने की चाहिए कि उनको हम किस तरीके से भी थैंक यू कर सकते हैं, रिकग्निशन दिला सकते हैं। तो we should always try doing that. और आज की एक छोटी सी Tech Tip, कई बार हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट आ जाता है किसी और फॉरेन लैंग्वेज में, हमें translate करना होता है, या फिर सपोज कोई चीज़ इंग्लिश में लिखी है आप हिंदी में करना चाहते हैं, या फ्रेंच में लिखी है इंग्लिश में करना चाहते हैं, तो उसके लिए एक ज़बरदस्त टूल है, इसका नाम है translate.google.com। तो इसके अंदर एक तो आप टेक्स्ट को टाइप करके या you know paste करके जो है वो कर सकते हैं। बट लेकिन मैं आपको एक और अमेजिंग चीज़ दिखाऊंगा कि इसके अंदर में देखिए ये वेबसाइट है translate.google.com। इसके अंदर आप क्लिक करें यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स पे और यहाँ पे आप देखिए डॉक, पीडीएफ, पीपीटी, एक्सेल, किसी भी लैंग्वेज में डॉक्यूमेंट को सिंपली ब्राउज करिए। और ये देखिए अपने कंप्यूटर से मैंने एक फ्रेंच पोएम्स का एक डॉक्यूमेंट लिया है, इसको अपलोड करिए, translate करिए और इंस्टेंटली ये देखेंगे आप ये डाउनलोड हो गया प्रेजेंटेशन। तो ये देखिए ये जो डॉक्यूमेंट है ये देख रहे हैं आप कि ये फ्रेंच में पोएम्स थी और इंस्टेंटली ये इंग्लिश में translate होगी। तो कई बार आपके पास में इवन अगर 100, 200, 300 पेज का भी डॉक्यूमेंट है तो इंस्टेंटली आप उस डॉक्यूमेंट को, चाहे वो पीपीटी हो, चाहे वो पीडीएफ हो, चाहे वो इवन एक्सेल फाइल हो, उसको translate कर सकते हैं इनटू अनदर लैंग्वेज। आपको सिर्फ यहाँ से चूज करना है कि आप कौन सी लैंग्वेज से कौन सी लैंग्वेज में translate करना चाहते हैं। तो guys please let me know कि आपको मेरी ये Tech Tip और स्टोरीज कैसी लग रही हैं। तो ये यूट्यूब पे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मैं उस पर रिप्लाई भी करने की कोशिश करूंगा। Thank you and have a amazing day.